Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Last video में जैसे आपको पता है हमने external structure of human heart discuss किया था, तो आज हम इस video में करेंगे internal structure of human heart कि ह्यूमन का हार्ट जब हम वेंट्रल साइड से इसका डायसेक्ट करते हैं तब वो कैसे हमें दिखाई देता है इंटरनली। सबसे पहले हम आर्ट्रियम के बारे में पढ़ेंगे। आर्ट्रिया है, उसके बीच में इंटर आर्ट्रियल सेप्टम प्रेजेंट होता है, जो दोनों आर्ट्रियम है, जो राइट एंड लेफ्ट आर्ट्रियम है, उन दोनों को करने में हेल्प करता है। क्यों? सेपरेशन होना बहुत ज़रूरी है, कि अगर सेपरेशन नहीं होगी तो सारा डीऑक्सीजनेटेड एंड ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या हो जाएगा, मिक्सअप हो जाएगा, जो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो इसकी वजह से आर्ट्रियम में सेप्टम होना बहुत ज़रूरी है, जो है इंटर आर्ट्रियल सेप्टम। तो सबसे पहले राइट आर्ट्रियम की बात करेंगे। राइट आर्ट्रियम क्या रिसीव करता है, कहाँ से ब्लड को रिसीव करता है? पहले तो ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को रिसीव करता है, ये मैंने आपको लास्ट video में बता दिया था। ये भी बताया था कि आर्ट्रियम में तीन ओपनिंग्स होगी, मीन्स तीन जगह से वो ब्लड को लेके आएगा। कौन कौन सी? तो वो सुपीरियर वेना कावा, जो, जो भी हमारा बॉडी का अपर पोर्शन है, या अपर रीजन है, वहां से ब्लड कलेक्ट करके कहाँ तक लेके आएगा, हार्ट तक लेके आएगा। इंफीरियर वेना कावा जो हमारा नीचे वाला पोर्शन है, लोअर पोर्शन है, वहां से ब्लड कलेक्ट करेगा। एंड जो कोरोनरी साइनस है वो हार्ट से ब्लड को कलेक्ट करेगा। ये सारा ब्लड कहाँ पे आ जाएगा, राइट आर्ट्रियम में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ गया है। उसके बाद आपने याद रखना है ये सारी टर्म्स। अस्टाचेन वॉल्व होती है। अस्टाचेन वॉल्व क्या होती है, जब इंफीरियर ओपनिंग है, जो इंफीरियर वेना कावा है उसकी जो ओपनिंग होती है, उसको ओपनिंग को क्लोज या ओपन करना, वो कौन सा वॉल्व कर रहा है, वॉल्व कर रहा है, अस्टाचेन वॉल्व करता है। अब ऐसे तो है नहीं कि कि सीधी डायरेक्ट ही ओपनिंग होगी, वहां पे सीधा आके डायरेक्ट रिसीव कर रहा है राइट एट्रियम, नहीं, वहां पे एक वॉल्व प्रेजेंट होता है जो हेल्प करता है, उसको गाइड करता है कि ओपनिंग और मीन्स रेगुलेट करने में हेल्प करता है opening of inferior vena cava. वैसे ही कोरोनरी साइनस की ओपनिंग को भी रेगुलेट करने वाला वाल्व को क्या है, थीबेसियन वॉल्व होता है। नेक्स्ट है फोसा ओवेलिस, ये आपने टर्म याद रखनी है। फोसा ओवेलिस क्या होता है, राइट एट्रियम में एक oval depression means depression present होता है, उस टर्म को हम कहेंगे ओवा ओवेलिस। नेक्स्ट है फोरामेन ओवेल, ये भी आपने याद रखना है। दो आर्ट्रियम के, ये वैसे तो फीटस में कंडीशन प्रेजेंट होती है कि opening between two atrium in a foetus, ये फीटस फीटस की जब हम कंडीशन में होते हैं उस टाइम प्रेजेंट होती है। जब हम जैसे जैसे अडल्ट होते जाते हैं उस टाइम ये एक डिप्रेशन का की तरह परजिस्ट करता है, मीन्स डिप्रेशन की तरह ये प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे जो लेफ्ट आर्ट्रियम है, ये तो हमने राइट आर्ट्रियम के बारे में पढ़ लिया है। लेफ्ट आर्ट्रियम के पास चार पल्मोनरी वीन्स की ओपनिंग होती है। ये मैंने आपको कल भी बताया था कि जो लेफ्ट आर्ट्रियम है उसके पास ऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा। ऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन लेके आ रहा है? पल्मोनरी वीन्स लेके आ रही हैं। अब कितनी वीन्स ओपन होती है लेफ्ट आर्ट्रियम में? फोर पल्मोनरी वीन्स ओपन होती है। ये मैं आपको अब डायग्राम के थ्रू बता दूंगी राइट एंड लेफ्ट आर्ट्रियम के बारे में। तो आप जैसे इस डायग्राम में देख सकते हो, सबसे पहले मैंने आपको बताया कि ये राइट और ये लेफ्ट आर्ट्रियम है। पहले हम लेफ्ट के बारे में पढ़ लेते हैं। लेफ्ट में चार ओपनिंग देखो यहाँ पे one two three four opening of left pulmonary veins की यहाँ पे ओपनिंग हो रही है। उसके बाद मैंने आपको बताया था ये देखो सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा, और यहाँ पे यहाँ पे ओपनिंग हो रही है। देखो opening of inferior vena cava, opening of superior vena cava, ये दोनों की ओपनिंग कहाँ पे हो रही है? राइट आर्ट्रियम में हो रही है। और यहाँ पे और आपने ये भी याद रखना है कि कितनी ओपनिंग राइट आर्ट्रियम में हो रही है और कितनी ओपनिंग लेफ्ट आर्ट्रियम में हो रही है, तो ये सारा आपने याद रखना है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे bicuspid valves and tricuspid valves. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जितने भी हम वॉल्स पढ़ रहे हैं ये सारी। बाइकस्पिड वॉल्स में क्या होता है? The opening between the left atrium and the left ventricle, कि जितनी भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, सॉरी जितना भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है राइट लेफ्ट एट्रियम में, और उसने अब कहाँ पे जाना है? लेफ्ट वेंट्रिकल में जाना है, नीचे को फ्लो जाएगा, तो वहाँ पे एक ओपनिंग होती है जो लेफ्ट एट्रियम को राइट एट्रियम में जो ब्लड है वो उसको ट्रांसफर करने में हेल्प करता है। तो वहाँ पे एक ओपनिंग के पास एक वॉल्व प्रेजेंट होती है। वॉल्व का प्रेजेंट होना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ये बैक फ्लो को प्रिवेंट करती है। ये मैं आगे फंक्शन बनाती हूँ। सबसे पहले तो बाइकस्पिड वॉल्व को अनदर नेम क्या है? मिट्रल वॉल्व, जिसके पास टू फ्लैप्स होते हैं। वैसे ही ट्राइकस्पिड वॉल्व होती हैं जो राइट साइड प्रेजेंट होगी। जो बाइकस्पिड है वो लेफ्ट की तरफ प्रेजेंट होगी, जो ट्राई है वो राइट की तरफ प्रेजेंट होगी, और इसके पास ये ट्राई के नाम से पता चल रहा है इसमें थ्री फ्लैप्स प्रेजेंट होगी। तो आप इस डायग्राम में अब ध्यान से देखोगे, देखो ये राइट साइड है, राइट साइड क्या प्रेजेंट है? ट्राइकस्पिड वॉल्व। कहाँ पे प्रेजेंट होगी? यहाँ पे आर्ट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में जहाँ पे ओपनिंग है, इन दोनों ने यहाँ पे अपने जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वहां पे ट्रांसफर करना है। अब वेंट्रिकल में, वेंट्रिकल के पास यहाँ पे या यहाँ की दोनों की ओपनिंग के पास यहाँ पे ट्राइकस्पिड वॉल्व प्रेजेंट होगी, जो ब्लड है ताकि वो बैक फ्लो ना हो जाए वापस से वेंट्रिकल टू आर्ट्रियम में ना चला जाए, कि इसका फ्लो ये एक यूनिडायरेक्शनल नहीं रहे, कि फ्रॉम आर्ट्रियम टू वेंट्रिकल ही रहे। इसका मेन फंक्शन यही होता है। वैसे ही बाइकस्पिड वॉल्व देखो आप यहाँ देख सकते हो, ये लेफ्ट साइड प्रेजेंट है, फंक्शन दोनों का सेम ही है, लेकिन ट्राई राइट साइड प्रेजेंट होगी, बाय लेफ्ट साइड प्रेजेंट होगी। तो यहाँ पे भी यही है कि लेफ्ट आर्ट्रियम से जो भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा वो कब कहाँ पे जाएगा, अब राइट लेफ्ट वेंट्रिकल के पास जाएगा। तो यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, bicuspid valve present in a left side और tricuspid valve present in a right side. और ये दोनों किसके बीच प्रेजेंट होती है, आर्ट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में प्रेजेंट होती है। तो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे वेंट्रिकल के बारे में। वेंट्रिकल के बारे में सबसे पहले आएगा कॉरेडी टेंडिनी। ये एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं जो वेंट्रिकल वॉल, जिसे हम कहते हैं पेपिलरी मसल्स के पास मसल्स होती हैं, स्पेशल मसल्स, उसे हम कहते हैं पेपिलरी मसल्स। उसके पास special fibrous like cord present होती है जिसे हम कहते हैं कॉरेडी टेंडिनी। इसका मेन काम क्या होता है, इसने प्रिवेंट करना है कि बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड जो वॉल्स है वो कोलैप्स ना हो जाए इनटू the atrium, की वापस आर्ट्रियम में ना चले जाए। तो आप जैसे यहाँ पे देख सकते हो, ये नीचे वाला पोर्शन क्या है, ये सारा वेंट्रिकल पोर्शन है जो नीचे दिखाया गया। इसका जो नीचे वाला आप देख सकते हो ये राइट वेंट्रिकल है, ये लेफ्ट है। इसके पास ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर ये दिखाया गया ना, ये वाला, जैसे जो ये रॉड लाइक स्ट्रक्चर दिखाया गया, इसे हम कहते हैं कॉरेडी टेंडिनी, कि ये किसकी मसल्स के साथ, नीचे वाली मसल के साथ अटैच होते हैं। इसका काम क्या है कि जो अंडर दी प्रेशर, अब जो आर्ट्रियम से वेंट्रिकल में ब्लड आएगा, ऑब्वियसली इसने कॉन्ट्रैक्ट होना, रिलैक्सेशन होगी, होनी है। तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट होगा या रिलैक्स होगा, जो भी कंडीशन है, ये मैं आपको आगे बताऊंगी कि इसने कॉन्ट्रैक्ट होना है, रिलैक्स, जब भी ये कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स होगा मीन्स हार्ट बीट चलेगी, तो कई बार ये भी तो हो सकता है जो ट्राई या बाइकस्पिड है वो वॉल्व है जो वो आर्ट्रियम के पास चले जाए, पी-, पीछे को बैक फ्लो हो जाए। तो इसी को रोकने के लिए ये जो कॉरेडी टेंडनी है ये प्रेजेंट होते हैं कि जो बाइकस्पिड या ट्राइकस्पिड बॉल है, वॉल्स हैं, वो वापस से आर्ट्रियम में ना चले जाए जब वो ब्लड का प्रेशर, मतलब कि ब्लड का प्रेशर इंक्रीज होता है वेंट्रिकल्स में। तो इसको बैक फ्लो होने या इसको इसकी कोलैप्सिंग या सुगड़ ना जाए, इसको ये बचाने में हेल्प करती हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट तो आपको पता ही है कि लेफ्ट वेंट्रिकल की जो वॉल्स है वो ह्यूमन हार्ट की सबसे थिकेस्ट वॉल है, ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे semi lunar valves. Semi lunar valves का मेन फंक्शन क्या है, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कहाँ पे प्रेजेंट है। अब पल्मोनरी ट्रंक और एओर्टा, ये आपने कल एक्सटर्नल स्ट्रक्चर में पढ़े थे कि पल्मोनरी ट्रंक क्या होता है और एओर्टा क्या होता है। पल्मोनरी ट्रंक ने जितना भी राइट वेंट्रिकल से जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो लेके जाना है। अयोटा का काम क्या होता है, जितना भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड है फ्रॉम दी लेफ्ट वेंट्रिकल उसको डिस्ट्रीब्यूट करना है पूरे बॉडी पार्ट में। सबसे पहले तो सेमी लूनर वॉल्स है, ये इसके बेस में प्रेजेंट होते हैं, पल्मोनरी ट्रंक एंड अयोटा के बेस में प्रेजेंट होगी। ये थ्री प्रेजेंट होते हैं, थ्री हाफ मून शेप की पॉकेट्स प्रेजेंट होती हैं। अगर तो ये पल्मोनरी ट्रंक के नीचे प्रेजेंट है उसे हम कहते हैं पल्मोनरी सेमिलुनर वॉल्स। अगर अयोटा के नीचे प्रेजेंट है तो उसे हम कहते हैं अयोटिक सेमिलुनर वॉल्स। तो इसका मेन काम भी क्या है, जितने भी वॉल्स प्रेजेंट है उसका मेन काम यही होता है कि ताकि वो बैक फ्लो को बचाने से रोक सके, कि जो ब्लड है वो दोबारा से कहीं से वेंट्रिकल से आर्ट्रिकल तक ना चला जाए, आर्ट्रियम तक ना चला जाए। तो इसका काम भी क्या है, prevent the back flow of blood. तो ये देख आप देख सकते हो यहाँ पे ये पल्मोनरी सेमिलुनर वॉल्स प्रेजेंट है, यहाँ पे तीन, वन टू थ्री, ये हाफ मून लाइक स्ट्रक्चर है। तो ये जैसे पल्मोनरी के बेस में प्रेजेंट है तो हमें कहेंगे पल्मोनरी सेमिलुनर वॉल। तो ये अगर यहाँ पे डायग्राम में दिखाया गया देखो अयोटिक सेमिलुनर वॉल ये अयोटा के बेस पे प्रेजेंट है। तो इसका मेन फंक्शन क्या हुआ, बैक फ्लो को बचा के रखना है। तो आप अब ध्यान से या आपको इसकी वर्किंग भी समझ में आ गई होगी कि ह्यूमन हार्ट कैसे वर्क करता है। देखो आप जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है from the superior vena cava, inferior vena cava, वो कहाँ से आ रहा है, उसने कहाँ पे ओपनिंग होनी है, राइट एट्रियम। राइट एट्रियम से फिर क्या करेगा, राइट वेंट्रिकल में जाएगा। राइट वेंट्रिकल से फिर कहाँ से निकल जाएगा, पल्मोनरी ट्रंक के थ्रू ये निकल जाएगा। लेफ्ट आर्टरी और, अ, राइट पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू ये दोबारा से लंग्स के पास चलेगा। उसके ऑपोजिट लेफ्ट साइड क्या हो रहा है, लेफ्ट साइड क्या हो रहा है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ से आ रहा है, पल्मोनरी वीन से। ये कहाँ पे ओपन होगी, left side of the atrium. फिर इसके बाद लेफ्ट साइड ऑफ वेंट्रिकल में जाएगी, वेंट्रिकल के पास से जाती हुई ये अयोटा तक, अयोटा से ये फिर बाद में डिस्ट्रीब्यूटेड हुए थे टू डिफरेंट बॉडी पार्ट्स। तो आपने ये याद रखने हैं, इसमें इंटरनल स्ट्रक्चर में सिर्फ ये याद रखना है कि कहाँ पे ऑक्सीजनेटेड ब्लड, कहाँ पे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है और कहाँ पे कौन-कौन सी ओपनिंग है और कहाँ पे कौन-कौन सी वॉल्स प्रेजेंट है। ये मेन आपका पॉइंट रहेगा कि कहाँ पे कौन-कौन सी वॉल्स प्रेजेंट है। तो ये था internal structure of human heart. अगर आपको कोई डाउट रहे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए ताकि मुझे और ज़्यादा मोटिवेशन मिलती रहे आपके कमेंट्स से भी, लाइक से भी, शेयर से भी। Thank you so much.